हाँ तो Trailer तो इतना घटिया था ही, उससे भी ज्यादा महा घटिया महा वाहिया जो वो मूवी निकल जाती है। मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या सोच कर ये मूवी देखने गया था। बड़े मियां छोटे मियां, तकरीबन ढाई घंटे की ये मूवी जिसको झेलना भाई साहब कोई आसान काम नहीं है। आज गवर्नमेंट की छुट्टी थी, मतलब ईद के ऊपर गवर्नमेंट ने एक नेशनल हॉलीडे जो होती है उसके ऊपर छुट्टी मिली हुई थी। मुझे लगा यार आराम से ये जो छुट्टी है इसको अच्छे से बिताएंगे, मूवी देखेंगे, मजा आ जाएगा। कसम से भाई साहब इस मूवी ने पूरा दिन खराब कर दिया, पूरी छुट्टी की वाट लगा डाली। मतलब गुस्सा आ रहा था यार अपने आप पे, लिटरली मुझे अपने आप पे गुस्सा आ रहा था, मैंने क्या सोच कर ये मूवी देखने गया। और अब आते हैं इस मूवी की कहानी के ऊपर। वही जो Bollywood की पुरानी घिसी पिटी आदत रही है, भारत के ऊपर हमला होने वाला है, कोई आतंकवादी है, ब्लैक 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 पता नहीं कहां से चक्के ले आए हैं, अब वो भारत के ऊपर हमला करके भारत को खत्म कर देना चाहता है। अब उसको रोकने के लिए पूरी आर्मी में, यानी पूरे भारत में आर्मी के अंदर सिर्फ दो ही लोग हैं जो इस इंसान को रोक सकते हैं, और तो किसी में दम है ही नहीं भैया, भूल जाओ तुम। हाँ वही मतलब एक तरीके से शो ऑफ किया गया है इस मूवी के अंदर। अब ये दो बंदे हैं वो इसको रोकते हैं। देखो यार कहानी बिल्कुल सिंपल सी प्रिडिक्टेबल है, आप स्टार्टिंग से ही, या इवन मैं कहूं कि अगर आप ये मूवी ना भी देखो ना, आप इसकी कहानी को अच्छे से मतलब यार आप बता सकते हो एंड में क्या होने वाला है। तो बस कहानी बस इतनी सी है। अब बात कर लेते हैं मूवी में अच्छा क्या है और बुरा क्या है। अच्छा तो वैसे कुछ है नहीं इसके अंदर। अच्छा ये है कि जब मूवी खत्म हो जाती है निकलने को मिल जाता है यार, मतलब वो एक मतलब सहन कर रहे थे इतनी देर से, उससे आजादी मिल जाती है, ये अच्छी बात है। मूवी खत्म होती है वो अच्छी बात है। अब बुरी क्या है इसके अंदर? बुरा तो पूरी मूवी ढाई घंटे मतलब एक तरीके से बर्बाद हो जाते हैं, आपके टिकट के रुपए बर्बाद हो जाते हैं। मतलब इसमें जो Action हमें देखने को मिल रहा है ना, ऑब्वियसली मूवी में जो Trailer हमें देखने को मिला उसमें Action दिखाया गया, भाई साहब पता नहीं कितने ही धांसू Action होंगे। वो Action देखने के लिए यार गर्दन टेढ़ी हो गई है कसम से। मतलब वो कैमरा वर्क इन्होंने किया ना, इतना घटिया किया है सच में। मैं मतलब जब थिएटर में बैठा था गाली देने का मन कर रहा था, या फिर कहूँ कि गाली उस वक्त निकल भी रही थी मन ही मन, जो कैमरा वर्क किया गया है यार कभी मतलब इनका सही है, मतलब जो इसके जो मेकर्स हैं मूवी के, इनको लगा यार क्यों Action के ऊपर रुपया खर्च किया, इससे बेटर ये है ना कि कैमरे को कभी ऊपर कभी नीचे कभी दाएं कभी बाएं, मतलब किसी भी डायरेक्शन में घुमा देते हैं। लात मारेगा तो एकदम कैमरा उधर कर देंगे, गुस्सा मारेगा तो कैमरा इधर कर देंगे, बस हो गया Action. यार सच में इतना घटिया कैमरा वर्क मैंने कहीं नहीं देखा है जो इस मूवी के अंदर देखने को मिल रहा है। गर्दन टेढ़ी होगी। इसके बाद इस मूवी में जो चीप Comedy की गई है यार, क्या सोच कर डायलॉग लिखे हैं यार, उसके ऊपर उन्होंने ओवर एक्टिंग का तड़का लगा डाला, तो वो सर में दर्द कर देते हैं। किसी भी Action, किसी भी Action के, किसी भी Comedy सीन पे हंसी नहीं आती, उससे इरिटेट जरूर रहते हैं। हाँ मूवी डेफिनेटली बहुत ज्यादा अच्छी है, अगर आप इसे ना ही देखो तो, मतलब जिस दिन आपने इस मूवी को देख लिया आप इसको गाली ही देते मिलोगे। Bollywood ने सोचा कि यार अब इस बार कुछ नया करते हैं, इसमें साइंस का भी यूज करते हैं, फिजिक्स भी घुसेड़ देते हैं, कंप्यूटर की भी चीजें इसके अंदर घुसेड़ देते हैं और एकदम बढ़िया एक साइंस फिक्शन मूवी या एकदम नए मॉडर्न टाइप की मूवी बनाते हैं। इन्होंने ये सोचकर मतलब अच्छा था, मतलब अगर पढ़े लिखे होते सही ढंग से, उसके ऊपर अगर काम किया होता डेफिनेटली अच्छी बनती।
मतलब ऐसे ऐसी चीजें इसमें देखने को मिली ना, मुझे लगा कि यार मेरी पढ़ाई खराब है, मतलब मैंने तो साइंस पढ़ी ही नहीं है, जिस तरीके की इन्होंने मतलब यूज कर रखी है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड इन्होंने सुन लिया है, पता नहीं कहाँ से सुन लिया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड भी होती है, उसके ऊपर इन्होंने पेल दिया भाई साहब कि हाँ यहाँ पर हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मिल गई है, इसके ऊपर मूवी की एक कहानी हम लिख दी जाएगी। मैंने इस मूवी को देखने के लिए दो सौ रुपए की टिकट ली। हाँ सौ की मिलती तो डेफिनेटली मैं सौ की भी ले लेता, लेकिन सौ की मिल नहीं रही थी। रात को अगर जाता या फिर कुछ ऐसे टाइम में जाता जब, या फिर अगले दिन जाता, मतलब ये वीडियो मैं उसी दिन बना रहा हूँ जिस दिन ये मूवी रिलीज हो चुकी है। हाँ इसका मैं फर्स्ट शो तो नहीं देख पाया, बाद के मैंने शो देखे। रात वाले थोड़े सस्ते होते हैं, आप देखेंगे कि वीकेंड के टाइम में थोड़ा बहुत सस्ता ये कर देते हैं, लेकिन सुबह शाम वाले में ही थोड़ा बहुत ये सस्ता रखते हैं। अगर उस वक्त जाते तो सौ की पड़ जाती है, लेकिन मुझे तो ये दो सौ की पड़ी। अब कहोगे यार दो सौ रुपये ज्यादा तो नहीं है, डेफिनेटली बहुत ज्यादा है यार। अगर आप कचरा ले देख के आओगे, इवन ऐसी मूवी देख के आ रही हो जिससे आपको एंटरटेनमेंट नहीं, जिससे आपको सर में दर्द होगा, गुस्सा तो बहुत ज्यादा आएगा ना, ऊपर से आपके दो सौ रुपये ले लिए जाएंगे। अब सोच कर देखो, आपने किसी को दो सौ रुपए दे कि ले भाई दो सौ रुपए ले ले, उसके बदले में आप क्या चाहोगे यार, कुछ तो चीज चाहोगे, और अब वो आपको खींच के दो थप्पड़ रख दे, गुस्सा आएगा नहीं आएगा? सेम फीलिंग बस यही आती है इस मूवी को जब आप देखोगे। और मैंने इसको देखा कि यार जब मैं बुक माई शो के ऊपर इसकी टिकट बुक कर रहा था, वहां पे थ्री डी के अंदर भी दिखा रहा था। फिलहाल मैंने इसको थ्री डी में नहीं देखा, शुक्र है मैंने इसको थ्री डी में नहीं देखा। अगर ये एक्चुअल में थ्री डी में है तो मुझे नहीं पता ये थ्री डी में है या नहीं, इसके बारे में मुझे सर्च भी नहीं करना था। मैं सोच रहा था यार किन लोगों ने इसको थ्री डी में देखा है, मतलब उनको तो यार बहुत ज्यादा सदमा लगा होगा। मूवी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसके अंदर ट्विस्ट, थोड़े बहुत सरप्राइज रखे गए हैं यार, वो सच में इतने बढ़िया सरप्राइज होते हैं, उनको देखकर मतलब खून से उल्टी आ जाए, नहीं मतलब खून की उल्टी हो जाए। आपने हीरोपंती वन टू थ्री फोर पता नहीं कितनी भी आ गई होंगी, बागी वन टू थ्री बागी भी आ गई होंगी। मतलब ये मूवी ऐसी है जिनमें से मतलब कोई भी उठा के आपको रेंडमली दिखा दें तो आप ये बता ही नहीं पाओगे हीरोपंती वन है, टू है, थ्री है, फाइव है या वन हंड्रेड है, कोई सी भी है, आपको पता भी नहीं चलेगा। सेम ऐसी ही फीलिंग इस मूवी के अंदर। हाँ आप इसमें Akshay Kumar को उठा के साइड में रख दो, बाकी आपको पता ही नहीं चल पाएगा अरे ये बड़े मियां छोटे मियां थोड़ा है, ये तो हीरोपंती का कोई पार्ट आया हुआ है, बागी का कोई पार्ट आया हुआ है। बागी हीरोपंती एक ही नहीं है क्या? मतलब दोनों सेम ही कहानी है क्या, या दोनों सेम अलग अलग है, मुझे नहीं पता, लेकिन आपको हीरोपंती वाली ही फीलिंग आएगी। सच में इस मूवी ना कोई Action बढ़िया है, ना कोई डायरेक्शन बढ़िया है, ना कोई स्टोरी बढ़िया है, इसमें कोई परफॉर्मेंस बढ़िया नहीं, वही ओवर एक्टिंग है, ना कोई गाने इसके, मतलब गाने तो मैंने बार बार बोल दिए, उसके अंदर कुछ भी अच्छा नहीं है, ना कैमरा वर्क ना डायरेक्शन, ये मूवी ही गलत है। पता नहीं क्यों क्या सोच कर ये मूवी बना डाली है। बड़े मियां छोटे मियां क्यों, किस लिए बनाई है यार? इतना ज्यादा पैसा आया हुआ है यार, इतना पैसा है तो जाके यार गरीबों में दान कर दो। अरे गरीबों में दान नहीं कर सकते, कम से कम उसको आग लगा दो, बेटर रहेगा, बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, लोगों के सर में दर्द नहीं होगा, लोग गाली नहीं देंगे। मेरी तरफ से तो देखो इसको वन स्टार। अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने विचार रख देना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो मैंने कहा आप लोगों के लिए मूवी एकदम बेस्ट है, अगर नहीं देखने जाओगे और जिस दिन देख लेना सर में दर्द हो जाएगा। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।